बिस्मिल्ह रख्मान यहीम असलाम उलेकूम व्योस आब हम करें 12 का एई पार्ट 12 के एई पार्ट के बाद हम इंशाला नेक्स्स कुछिंड करेंगे 12 के एपार्ट में यह वहला हमें कुछ डेटा दिया हो इस तरह से हो सो från करते वह स्वाय करना है एक तो quadratic ट्रंड करना कि सख़गे सब्सक्राइब प्रेब्लारवी कहता है दूसरे निभर पर हमें linear तेंड होट्टे करना कि यह स्थे यानि करता है तरह यह समल करना है है यति हैं बच्चों यहां हमें जो कोलम चाहिए यह वो हम फाइंड कर लेंदें पहले तो एक्स चाहिए क्योंकि यह ओड है तो मीडल एयर को ऐसे औरीजिन रख लेंगे मीडल एयर ओपर तीन छोड़ दें नीचे को तीन छोड़ दें दरमाने हमारे पास बजाएगा नाइटीन एटी टी माइनस टी बार नाइटीन एटी है हमने इसको ऐसे औरीजिन रख लिया अब आप लोगों को कौन कौन से कॉलम चाहिए यह आप टैन के एपार्ट में देख सकते हैं बहुत ही तफसीलर मैंने बिताया हुआ है अब एक सब्सक्राइब करना है 77 में इसे 80 माइनस करें माइनस तरी आ जाएगा बलकि यहां करें 80 पर 0 आएगा 80 में 18 निकालेंगे 0 ऊपर को माइनस की जाएंगे वैल्यूस नीच्व को बलास की और एक तर्तीब से आए लिए 788- 79 7882- 583 था अब हम सब्सक्राइब डिक है एक स्कैर आककर स्कैर अरए स्क्राइब पार फूर इह लाप्सेटत चाहिए इसके साहरे के एक स्कैर भाइब जाहिए फिर हम सच्क्राइबend कराएंग ए का स्केर फिर एक सी पावर फॉर ठीक है बच्छो यहां पर अब इन सारे कोलम को किस तरह से करना है देखें एक्स य को करेंगे थी से मल्टिप्लाइब करेंगे 88 को माइस 3 मल्टिप्लाइब प्रेस एंटर यहां को पास वादियो मैस 2 64 24 इसी तरह एक्स केर वाइब को किस तरह से करना है इस वाले को इससे लिवाए अक्समुद में आता जाएगा देखें मैंसमेटिक्स का रूल है जब बेरियाबल को मिशाटी की आ जाए तो यह वेरियाबल की पावर प्लस हो जाती ह हो Crime स्केर्ड मन Ltd लाइ एको एक्स वाई वाले कोलुम मैंने इसली मिल्टिपलाई ही है मात दो आए ऐते हैं कि सबस्केल देने करें हैuar एक्स स्केर्ड वाइक स्क्राइफ ही 510 इसाम स्फोнос कि मृणिपलाई होकर तो प्लस हो जाती है है अब x square find करना 3 का square 9, 2 का square 4, 1 का square 1 इस तरह हमने यह column calculate कर लेना है अब x की square का scale लेंगे तो आपके पास x power 4 बन जाएगी 9 का scale लेंगे 81 आ जाए, 4 का scale exchange, 1 का square 1 रहेगा अब इसी तरह यह तीन चाहर product columns हैं यह हम find कर लेते हैं ह suitcase कर देता हूं है थीक यह दिया कि श्रक्रश कर ली थी मैंने सारी हुँ केल्गुले कर ली है और यहां जो है यह 480 है ठीक है बचछो यहा को दिका से Eis और यहां है हमारे पास 1196 1188 1188 है यहां मैं दिख देता हूं 1188 1188 अब यहां मैं चाहिए हैं कि सांद काल्कुलेट करने के लिए मैं शोटकुट मैथिड यूज़ करूंगा काल्कुलेटर से काल्कुलेटर मुझे डारेक्ट सोल्ग करके देगा कि मैंने 10 का एक बड़ी अच्छी तरह से देखा हुँआ जिसके बज़ए से मुझे सांद सारे काल्कुलेट करना आते हैं अब मैं केलकुलिटर से सम्स कल्कॉलेट कर लेता हूं पोस करके ठीक है बचो ये दिक मैंने सम्स कल्कॉलेट कर ली है अमीद करता हूं आप लोगों ने भी कर ली होगी यहां 178 यह 3082 है ठीक है बाकी आपको सारी समझ आ गई होगी अब आयाते सबसे पहले सी फाइले हम फाइंड करेंगे लीनियर ट्रेंड जिस तरह उसे ने बताया उसी तरह फाइंड करेंगे पहला कुछिन पूछे लीनियर ट्रेंड मतलब लिष्स्क्रेंड लाइन इसके लिए हमारे पस्वी होगा एन सिग्मा एकस वाहिन ज्मा एकस एंड ऋड वाहिस एंड सिग्मा एकस क्वाल स्क्यार है अब यहां बद्क रोख जो है जिसके सारा जिरू है यहां भी यह 0 हो जाएगा N Sigma X Y divided by N Sigma X square हो जाएगा और यह Nvir N से get your formula about sigma X by divided by Sigma X square Sigma X y कितनी है हमारे पास यह बैच्चों 178 divided by Sigma X square which is 28 यहां जाएगा हमारे पास B B की वैल्यू लिख्यों गई 178 डिवैड़ बाइ 28 रेसे इंटर करें यहारी हमारे पास B की वैल्यू 6.36 उम्मीद है आप लोगों के पास भी यही आ रही हो गई यही अब इसी तरह एक वैल्यू को लेठी है हुए हमारे पास्पास सिग्मा वाई- माइनश- इस- इस डिवाइड़ बाइन इसाब वाई हमारे पास कितना बच्छों यह है हमारे पास 750 सिक्स पॉइंट त्री जो अभी अभी आई है सिक्मा एक्स कितना है यह हमारे पास जीरो जिसके विजाए यह भी जीरो हो जाएगा हमें पी डिवाइट करना पड़ेगा एंद सेवन अब यहां देख लेते हैं यह आजाएगा 750 को सेवन पर डिवाइड करेंगे चिक्क है बैचो 750 डिवाइड बैसेवन यह एक वेल्टी आरी बन वान फॉर उमीद आप लोगों कि भी यही आ रही हो वन वान वान सब्सक्राइब वान फॉर अब कहते हैं जब एक्स आपके पास कितना हो यह इसने बताया है कि कहते हैं 1985 पर ट्रेंड क्या होगा 1985 पर यहां आथ में पहले तो देखते हैं एक्सिवली क्या आएगी यह एक्स का कोलम था यह वाला सारा 82 पर आई 2 यहां मैं आपको उता देता हूं 1982 पर ट्री पर आ रही है हमाँ पस्तिड़ी क्याता है 84 पर 4 आएगी फिर यह पूछ रहा हम से 85 पर 85 पर 5 हो जाएगी बाए ट्रेंड यह देखिए नीचे को प्लस होती जा रही है कि बढ़ती जा रही तो 85 पर 85 हो जाएगी मतलब 5 हो जाएगी 85 पर 5 हो जाएगी यह कि 3 83 पर 3 यह फिर 84 पर 4 85 पर 5 हो जाएगी फाइव हम यहां पूट करेंगे वैं एक्स इस इकल तो फाइव जब एक्स इस इकल तो फाइव हो हम लिकिंग वान तो सेवन पॉइंट जाएगी 14 फॉट प्लस 6.3 6 पर फाइव हो जाएग हो जाएग हो थी फॉट पर फैट जाएग वान तर्टी एट पर नाइफ फोट अब आपने टू डिजिट किस तरह स्पिक्स करना है यह पार्ट में मैं आर्रेड आप लोगों को बता चुका हूँ वह नहीं जेका तो उसे लाजमी देख लें हमारे पास आगए यह value of trend in linear trend equation अब हमने फाइंड करना है Quadratic trend ट्रेंड ट्रेंड लिए फाइंड करेंगे सबसे पहले हमें फाइंड करना बता है C which is n स्वाइड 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 दिवाइड अब फामुला किस तरह से जेंड हुआ स्वाइड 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 स्वाइ का स्क्यार 28 का स्क्यार यहां जो इस ची की वैलियो मॉल्टिप्लाइब करके देखते हैं यहां 7 x 309 82 माइनस 28 मॉल्टिप्लाइब 750 प्रैस एंटर करते हैं यह आपकास वैलियो हैं 574 मैं तू डीजर तक फिक्स किया हुए डिवैट करेंगे ट्रैक्ट स्टाट करेंगे 7 x 196 माइस 28 का स्क्यार प्रैक्ट क्लोज करेंगे इस में लबड़के एंटर करेंगे यह आपकास आएगा 0.98 में आप लोगों के पास भी 0.98 आ रहा हुआ अब हमने फाइंड करना है ए ए होगा मेरे पास सिम्म y minus b minus c sigma x square divided by n कि हमारे पास क्या होगा सिम्मा y आ गया हमारे पास 750 minus c.98 इंटर सिम्मा x square सिम्मा x square कितना है हमारे पास यह है हमारे पास 28 divided by 7 यहां आजेगी a की वेल्यू 750 minus 0.98 multiply by 28 प्रेसेंटर डिएड़ बाइ 7 प्रेसेंटर के नहीं प्रेसेंटर सिम्मा नो 3.22 आ रहा है 103.22 अब इसी के साथ बीक वेल्यू फोइंट कर लेंगे आगे सिम्मा xy दिएड़ बाइ सिम्मा x square सिग्मा xy हमारे पास कितना में डार्यक्त लिक दिता हूं सिग्मा xy हमारे पास बच्छो 178 multiply by sigma x square यहां 28 आया यह हमारे पास 6.36 अब क्वाड्रेटिक ट्रेंड हमारे पास आ गया वाइए हैट विच इपल टू कि ए मनुट 3.22 प्रस बी एक्स 6.36 एक्स इसके साथ आपको एक रुक्रेस्ट करों आपने थर्टीं का सी पार्लाज में देखना है प्रस सी एक्स स्क्यार यह आपको पास लिनियर ट्रेंड है सुरी क्वाड्रेटिक ट्रेंड आ गया अब हमसे थर्ड क्वेस्टिन पूछ रहा है यह था यह तो था सेकंड थर्ड हमसे पूछ रहा है वीच ट्रेंड इस बैटर ओफ ओफ ओल अब आपसे पूछ रहा का इनमें से बैटर कौन सा है इसकर यह आप लिखेंगे क्वाड्रेटिक ट्रेंड इस बैटर ओफ और दूसरा उसे जिस तरह लिनियर ट्रेंड है जिसके ट्रेंड लाइन कहते हैं इससे बैटर होते हैं इसकी बज़ए यह साम ओफ स्केयर आम मैं दूसरा निमंन ओफ स्केयर एके फडरेटिक ट्रेंड इसवें हैं दिससे लिमेर ट्रेंड यह अपर ट्रेंड इसके पूरेट की सिश्में हैं दिससे बैटरे firm ज़ए फरे ओ क्वाड़तिक के टिससमोड ऐन दूसरा निसके地 अहर। therefore we can say that यह हम कह सकते हैं कि यह जो quadratic trend है is the better of all is the better of all या आप इसके कोई भी merit लिख देंगे या आपने एक दो statement लिखने हैं एक दो line में यह सारा कुछ डिफाइन कर देना है इस तरह का question शायद ही paper में पूछे अगर को knowledge वाला person बैठा हो मेरे जैसा तो पूछ ले पूछ ले वरना इस तरह क्वेस्टिन नहीं पूछें जाब से मिलें नेक्स वीडियो में आपने 13 कसी पार लाजमी देख रहे ना है तब तक के लिए अपने host technical professor को दीजी जाज़त लड़ने के बाद